Hello everyone it's me sir और आप सभी का chaotic short god chaotic episode में स्वागत है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो झटपट करके कर दो और हो सके तो उस बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि क्या हो मेरे वीडियोस पे ज्यादा व्यू आ सके। जैसा कि पिछले वाले एपिसोड में हम लोगों ने देखा था, जिनचियन ब्रदर उड़ी और उसके बाकी सारे मर्चेंट भाइयों के साथ ब्लू एंड किंगडम में आ जाता है, जहाँ पे आते वांटेड लिस्ट के सबसे ऊपर वाले पिक्चर को देखते ही तो जिनचियन चौंक जाता है, क्योंकि ये वाला पिक्चर तो और किसी के नहीं उसी के पिछले वाले जिंदगी का जानी दुश्मन कुआलू डुआई भाई का था। और ये मेरे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं शूटिंग इंसान का नाम लेना चाहता हूँ, क्योंकि सिर्फ शूटिंग इंसान ने लास्ट एपिसोड में ओल्ड मैन का नाम कमेंट किया था। तो ये वाले एपिसोड के स्टार्टिंग में मुयून को दिखाया था, जो तो अभी जिनचैन का ऐसा हालत देखते ही जिनचैन से पूछ ही लेती है कि अरे जिनचैन तुम्हें क्या हो गया, तुम इतना चौंक क्यों रहे हो? जिसपे तो जिनचैन अभी मुयून को उसी ओल्ड मैन का पिक्चर दिखाते हुए कहता है क्या तुम इस ओल्ड मैन को पहचानते हो? तो मुयून तो कहते हैं कि अरे इसे कौन ना पहचानता है, ये ना सच्ची में बहुत ही खतरनाक है और इसके ऊपर का बाउंड्री तो तुम देख ही रहे हो, इसका नाम लोनली ओल्ड मैन है। जो सुनते तो जिनचैन झटपट करके जाके मुयून को पकड़ते हुए कहता है क्या सच्ची में तुम्हें इसके बारे में पता है? अगर तुम्हें इसके बारे में पता है तो क्या तुम मुझे बता सकते हो कि ये अभी कहाँ मिलेगा? पर मुयून तो जिनचैन के हरकत से चिढ़ते हुए कहती है इसके बारे में अगर मुझे पता होता तो मैं थोड़े यहाँ पे बैठा रहता। मैं पता भी है बच्चों मर्सनरी गिल्ड में इसके बारे में जानकारी देने से ही कितना पैसा मिल सकता है। अरे जिनचैन क्या ये हो सकता है कि इतना सारा बाउंड्री देने के बाद तुम भी इस पैसे के लालच में आ चुके हो? तो मैं तो तुम्हें इतना ही कहना चाहूंगी कि इसके बारे में सपना देखना तुम छोड़ दो, क्योंकि हम लोग ना इससे बहुत ही कमजोर है। इस पे तो जिनचैन कहता है कि ना मुझे इस बाउंड्री से कोई लेना देना नहीं है, मैं तो सिर्फ इस बंदे के बारे में थोड़ा सा जानना ही चाहता हूँ। तो मैं उन तो क्या उठते हैं कि अगर बच्चों तुम्हें इसके बारे में जानना है ना तो तुम्हें सबसे पहले मुझे पैसा देना पड़ेगा। जहाँ पे तो जिनचैन उसे पैसा का थैला देते हुए कहता है क्या इतने से होगा या फिर तुम्हें और भी चाहिए? तो मैं उन तो कहते हैं कि ना ना इतने से ही हो जाएगा। और इसी के साथ वो उसी ओल्ड मैन के बारे में ये बताने लग दिया ये जो लोनली ओल्ड मैन है ये ना अचानक से एक दिन दस साल पहले ब्लू एंड किंगडम में आ गया था। ये ओल्ड मैन ना सच्ची में बहुत ही पावरफुल है और ये यहाँ पे खास करके ना कत्ल करना पसंद करता है। जो सुनने के बाद जिनचैन बच्चों अपने मन में ये सोचता है कि ये तो वही वक्त है जब मैं इस दुनिया के अंदर पैदा हुआ था, क्या ये हो सकता है मैं जब इस दुनिया में आया था तभी ना वो बुरा बाबा भी मेरे साथ साथ इस दुनिया में आया था, लेकिन यहाँ पे आने के बाद तो मैं एक बच्चा बन गया था। दूसरी ओर इस बंदे को तो देखो ये तो अभी तक बुढ़ा के बुढ़ा ही रह गया। पर यहीं फिर तो मुइन का कहानी अभी तक खत्म नहीं हुई थी, जो तो ये कह रही थी कि ये लोनली ओल्ड मैन पता नहीं कुछ सालों पहले कहाँ गायब हो गया और इसके बारे में जितना सारा जानकारी था मर्सनरी यूनियन ने सब कुछ छुपा दिया, लेकिन हाँ अभी तक इस बंदे के ऊपर बाउंटी मौजूद है, यानी कि ये बंदा भी अभी तक जिंदा है। जिस पे तो जिनचैन अभी ये पूछता है कि इसका मतलब तो ये हुआ कि अभी सिर्फ मर्सनरी यूनियन के बंदे इसके बारे में जानकारी देख सकते हैं। तो मुयून तो कहते हैं कि ना बच्चों इतना आसान नहीं है, इसके बारे में जानकारी ना सिर्फ तो मर्सनरी यूनियन के कुछ गिने चुने पावरफुल इंसान ही निकल सकता है। जो सुनने के बाद बेचारा जिनचैन को तो अभी ये पता चल गया था कि इस बूढ़े बाबा के बारे में अगर उसे कुछ पता करना है तो उससे बिना मार्शल यूनियन के टॉप में पहुंचना पड़ेगा। पर तब भी तो मुयून ये कह उठते हैं कि अरे देखो तो जिनचैन मैं तो तुम्हें ये बोलना ही भूल गई थी कि सुनने में मिला है कि ये जो लोनली ओल्ड मैन है ना ये किसी जिन चियन नाम के बंदे को ढूंढ रहा है। और अभी तो ये सुनने के बाद जिन चियन समझ गया था कि ये ओल्ड मैन ना और किसी को नहीं उसी को ढूंढ रहा है। जहाँ पे तो जाता हुआ जिन चियन अभी अपने मन में ये सोच रहा था कि उसे ना जितना जल्दी हो सके इस लोनली ओल्ड मैन को ढूंढना पड़ेगा। क्या पता उस ओल्ड मैन के पास है जिन चियन को अपने पहले वाले दुनिया पे जाने का रास्ता मिल जाए।
और
इसी के साथ चैम्बर ऑफ कॉमर्स का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे तो ब्रदर उड़ी जिनचन को बाय करते हुए कहता है कि ब्रदर जिनचन आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपके वजह से हम लोग यहाँ तक अच्छे से पहुँच सके। पर तब भी तो यहाँ पे जिनचन देखते हैं कि देखो तो बच्चे मुइन भी तो उससे यहाँ पे बाय करके निकल रही थी। जो देखते तो जिनचन बच्चों से झटपट करके रुकाते हुए कहता है तुम मत जाओ, मुझे अभी भी तुमसे कुछ काम है, मुझे तुमसे थोड़ा सा मदद चाहिए। जिस पे तो मुयून रुकते हुए कहते हैं कि नो मनी नो हनी, तुम्हारे पास तो अभी एक फूटी कौड़ी भी नहीं है और तुम्हें तो अभी तक ये पता चल ही चुका है कि बिना पैसे का मैं कुछ काम ही नहीं करती। तो जिनचेन तो हंसते हुए कहता है कि हाँ उसके पास पैसा तो नहीं है, लेकिन हाँ वो एक ऐसा जगह जानता है जहाँ से ना उसे बहुत सारा भाउचर मिल सकता है। और अभी तो भाउचर के नाम से ही मुयून कहते हैं कि अरे भाउचर, ये भाउचर चीज क्या है, मैं तो यहाँ पे पैसे के बारे में बात कर रही थी। और इसी के साथ एक टैबरिन यानी कि बार का सीन दिखाया था, जहाँ पे आने के बाद जिनचेन कहता है कि चलो हम लोग वहाँ पे आ चुके हैं जहाँ से मुझे बहुत सारे भाउचर मिलने वाले हैं। जिस टैबरिन के अंदर का सिचुएशन ना सच्ची में बहुत ही डरावना था, जहाँ पे आने के बाद अभी म्यून कहती है जिनचेन तुम तो ये कह रहे थे कि ब्लून किंगडम के अंदर तुम पहली बार आ रहे हो, लेकिन अगर ऐसा ही बात है तो इस टैबलेट के बारे में तुम्हें पहले से कैसे पता चला? जिस पे तो जिनचेन का ये कहना था कि इस टैबलेट के बारे में उसे बाकी सारे मार्चेंट से पता चला है। और इस टैबलेट का ये खासियत है कि यहाँ पे ना खास करके वांटेड और क्रिमिनल लोग आते हैं। और ये कहते हुए तो जिनचेन बचुआ मुयून को यहाँ पे अकेले छोड़ के आगे की तरफ चला जाता है। तो बेचारे मुयून अभी तो उसी बारटेंडर के पास जाके उससे तो यहाँ पे पानी के लिए पूछती है। और यहाँ पे तो दो बंदे को दिखाते हैं जो लोग तो यहाँ पे बैठ बैठ के मजे के साथ दारू वारू पिए जा रहे थे। तब भी तो यहाँ पे एंट्री होते हैं जिनचेन का, जो तो यहाँ पे आते ही क्या उठते हैं कि अरे देखो तो मेरा किस्मत कितना अच्छा है, मुझे यहाँ पे एक नहीं दो दो भाउचर मिल चुके हैं। राल्फ के लिए यहाँ पे 150 गोल्ड और पीयूष के लिए 100 गोल्ड। पर ये सुनते तो राल्फ और पीयूष दोनों के दोनों ही गुस्से होते हुए कहते हैं कि अरे बच्चे क्या हुआ, क्या तुम यहाँ पे अपना रास्ता भटक चुके हो, चलो झटपट करो, झटपट करके यहाँ से अच्छे बच्चे की तरह निकल जाओ, वरना ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। जिस पे तो जिनचेन कह उठते हैं कि अरे ऐसे ही क्या मैं थोड़े यहाँ से जा सकता हूँ, क्योंकि तुम दोनों तो मेरे भावचार हो। और इसी के साथ सीन शिफ्ट होकर मुइन और उसी बारटेंडर को दिखाया जाता है और जिन दोनों को तो अभी यहाँ पे ना किसी का जोर जोर से चिल्लाने का आवाज सुनाई देता है। भी तो यहाँ पे जिनचेन को दिखाते हैं जो तो अपने कंधे के ऊपर रात और पीयूष को लेके आ रहा था और जिन दोनों को लागे वो तो मुयून के सामने फेंकते हुए कहता है कि मैं आते हुए बाउंटी हॉल में इन दोनों का पिक्चर देखा था, क्या तुम्हें इन दोनों से हो जाएगा, अगर नहीं तो मुझे बताओ, क्योंकि यहाँ पे ना मेरे आंखों के सामने बहुत सारे भावचार तैर रहे हैं। जो सुनते ना बाकी सारे बंदे तो यहाँ पे डर के मारे दुम दबा के भाग लेते हैं। और अभी तो ये देखने के बाद लालची चोरनी भी सोच रही थी अरे मैं किसके चक्कर में पड़ चुकी हूँ। और इसी के साथ मुयन तो फिर से उसे बारटेंडर से कहते हैं क्या मेरा वो एक गिलास पानी हो सकता है। और इसी के साथ एक मोटेल का सीन दिखाते हैं जहाँ पर खाना खाते हुए मियून तो कहती है कि अगर तुम यहाँ पे मार्शल यूनियन के टॉप में पहुंचना चाहते हो तो उससे पहले तुम्हें यहाँ पे मार्शल यूनियन का बहुत सारा छोटे छोटे टास्क को पूरा करना पड़ेगा ताकि तुम आहिस्ता आहिस्ता करके प्रमोट हो सको। और हाँ, तुम्हें अगर यहाँ पे जल्दी लगा हुआ है तो तुम एक काम कर सकते हो, तुम मैजिक बीस्ट माउंटेन रेंज जा सकते हो जहाँ पे सबसे पहले सबसे पुराना मॉन्स्टर आया था और यहाँ पे इतना सारा मॉन्स्टर होने की वजह से वहाँ पे ना तुम्हें बहुत सारा टास्क भी करने के लिए मिल जाएगा। जो सुनते तो जिनचैन क्या उठते हैं कि अरे वेट किसका है, तो चलो ना हम लोग वहीं पर ही जाते हैं। और इसी के साथ हम लोग को माउंटेन बीस्ट मैजिक रेंज का सीन दिखाते हैं जहाँ पे तो जिनचैन और मू दोनों के दोनों आ चुके थे। और अभी तो अपने सामने वाला नजारा देखने के बाद जिनचैन कह उठते हैं कि बोलना पड़ेगा सामने का जो नजारा है ना ये देखने में बहुत ही अच्छा है। तो मैं तो कहते हैं कि हाँ पहले पहले तो सब ऐसे ही कहा करते हैं लेकिन बाद में सबका ही अंदाज बदल जाता है। और इसी के साथ साथ तो मोयून ये भी कहती है कि यो ना यहाँ पे तो जिनचैन का गाइड बन के आई है और इसीलिए जिनचैन को अकेले यहाँ पे बाकी सारे मॉन्स्टर के साथ फाइट करना पड़ेगा और अगर मुयून से उसे मदद चाहिए ना तो उसके लिए जिनचैन को ज्यादा पैसा देना पड़ेगा। जिसपे तो जिनचैन भी क्या उठते हैं कि हाँ हाँ मैं सिर्फ तुम्हें यहाँ पे गाइड बनने के लिए लेके आई हूँ, बाकी सारे बीस्ट को तुम मेरे ऊपर छोड़ सकते हो। तब भी तो यहाँ पे मुयून क्या उठती कि ये देखो ये जो देख रहे हो ना यहाँ पे लिखा हुआ है कि मास्टर यूनियन की तरफ से जो सबसे बड़ा काम है सिल्वर स्ट्राइप गोल्डन स्नेक का खात्मा करना, लेकिन वो ना सच्ची में बहुत ही खतरनाक है और अभी उसके लिए तुम्हें जाना नहीं चाहिए। जिसपे तो जिनचैन भी कहता है कि हाँ वो तो यहाँ पे मरने के लिए नहीं हंटिंग करने के लिए आया है। तो मुयून तो एक पर्ची दिखाते हुए कहते हैं कि ये जो फैंटम बैट देख रहे हो ना ये खतरनाक तो है लेकिन उतना खतरनाक नहीं, और इसी के साथ साथ इसका जो पॉइंट है ना वो भी बहुत ही अच्छा है, तो तुम एक काम करो तुम अभी के लिए उसी का शिकार करो। जिसपे तो जिनचैन कहते हैं कि चलो मैं प्रोफेशनल का बात ही सुन लेता हूँ। तो मियून तो हंसते हुए कहते हैं कि हाँ हाँ तुम्हें तो बच्चों मेरा ही बात सुनना पड़ेगा। और यहीं पर जंगल के अंदर जाते आते हैं मियून जिनचैन से कहते हैं कि ये जो फैंटम बैट है ना ये लोग हमेशा गायब रहते हैं और इन लोगों को ढूंढने के लिए ना एक खास तरीका है, अगर तुम इसे जानना चाहते हो ना बच्चे तो झटपट करो, झटपट करके मुझे थोड़ा सा और पैसा दो। और अभी तो ये सुनने के बाद जिनचैन कहता है कि अरे देखो तो तुम तो बहुत ही चालू निकली, तो मैंने तो थोड़ी देर पहले कहा कि मुझे ये वाला काम करना चाहिए और अभी तुम इसके लिए पैसा मांग रहे हो। पर तब भी ना जिनचैन को यहाँ पे तो कुछ अलग सा महसूस होता है और जो महसूस होते हैं जिनचैन उसी तरफ अपना शॉट दे मारता है, जहाँ पे तो उसे पता चलता है कि उसका शॉट तो अभी एक मैजिकल बीस्ट के अंदर घुस चुका है। और जिसे देखने के बाद जिनचैन सोच रहा था कि ये वाला चीज है तो है क्या, लेकिन दूसरी ओर मियून को तो ये अच्छे से पता था कि ये ना एक फैंटम बैट था और जिनचैन को इसे इतना आसानी के साथ मारते हुए देखने के बाद वो तो अभी जिनचैन से पूछते हैं कि तुमने ये कैसे किया, जिसपे तो जिनचैन कहता है कि बच्ची अगर तुम्हें इसके बारे में जानना है ना तो उसके लिए तुम्हें हमें पैसा देना पड़ेगा। और अभी तो पैसा देने के नाम से ही ना वो लड़की कहते हैं कि ना ना मुझे इसके बारे में तो भी नहीं जानना है। और यहीं पर तो मुयून को चिल्लाते हुए तो जिनचैन को बहुत ही मजा आ रहा था। तभी ना गुस्से के साथ मुयून एक जगह पे बैठते हुए कहते हैं कि चलो मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है, वैसे भी तुम्हें भी पता चल चुका है कि कैसे फैंटम बैट को मारा जाता है, तो जाओ ना जाके अपना काम स्टार्ट कर दो। और इसी के साथ जिनचैन तो सच्ची मुच्ची अपना काम स्टार्ट कर देते हैं, जहाँ पे तो बहुत ही मजे के साथ जितने सारे फैंटम बीस्ट हैं उसे मारना स्टार्ट कर देते हैं। और ये सब कुछ तो बैठा बैठा मुयून देखते हुए सोच रहे थे कि बोलना पड़ेगा जिनचैन सच्ची में बहुत ही अनोखा है और ये बच्चा उस लोनली ओल्ड मैन के ऊपर कुछ ज्यादा ही गौर कर रहा है। क्या ये हो सकता है इन दोनों के बीच कोई रिश्ता है? पर तब भी तो वो सोच उठता है क्या ये हो सकता है जिनचियन उसी लोनली ओल्ड मैन का बच्चा है। तभी मैं सोचूं ये बच्चा इतने जल्दी जल्दी करके मैजिक बीस्ट क्यों हंट कर रहा है, ये बच्चा तो अपने खोए हुए पप्पा को ढूंढ रहा है। दूसरी ओर मुयुन को ऐसे बात करते हुए देखने के बाद जिनचियन तो सोचता है कि ये लड़की यहाँ पे क्या बकवास किए जा रही है। पर तब ना जिनचियन तो कुछ देखने के बाद चौंक उठता है और इसी के साथ जिनचियन तो जोरदार तरीके से अपने बॉडी से किलिंग इंटेंट रिलीज करना स्टार्ट कर देता है। जो देखते ही ना बेचारे मुयुन तो डरते हुए कहते हैं क्या सच्ची में तुम मेरा मुंह बंद करने के लिए मुझे मारने वाले हो? जिनचियन तो उसे इग्नोर करते हुए सीधा उसी के तरफ अपने शॉट को लेके आगे बढ़ जाता है। पर तभी तो हम लोग को पता चलता है कि जिनचियन बचे तो मुयुन को नहीं, मुयुन के पीछे जो मॉन्स्टर था उसी के ऊपर हमला कर रहा था, जहाँ पे तो जिनचियन के एक ही हमले से वो मॉन्स्टर पीछे हट जाता है। और अभी तो इस मॉन्स्टर का ये वाला पावर देखने के बाद जिनचियन क्या उठता है कि बोलना पड़ेगा ये वाला मॉन्स्टर ना सच्ची में बहुत ही पावरफुल है। और जो मॉन्स्टर तो बहुत ही तेजी के साथ बच्ची मुयुन और जिनचियन के आसपास घूमना स्टार्ट कर देती है, जहाँ पे तो मुयुन उसी मॉन्स्टर के ऊपर हमला करते हुए जिनचियन से कहते हैं क्या तुम्हें पता चला ये वाला मॉन्स्टर क्या है? जिसपे तो जिनचियन कहता है ये वाला जो मॉन्स्टर है ना ये कुछ ज्यादा स्पीड से दौड़ रहा है, इसी के वजह से उससे भी इसके बारे में तो इतना सा भी पता नहीं। पर तभी ना वो वाला मॉन्स्टर तो अचानक से यहाँ पे रुक जाता है, जहाँ पे तो अच्छे से देखने के बाद जिनचियन और मुयुन को पता चलता है कि ये वाला मॉन्स्टर तो और कोई नहीं सिल्वर स्ट्राइप गोल्डन स्नेक था, जो ना यहाँ पे सबसे पावरफुल मॉन्स्टर था। और हाँ ये देखता इसी के साथ ये वाला एपिसोड होता है खत्म। मिलते हैं और एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और हाँ सही होना रहा।